तो सबसे पहली वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हम WAMP सर्वर कैसे डाउनलोड और इंस्टॉल करते हैं मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ कि WAMP सर्वर क्या है WAMP सर्वर एक लोकल कम्प्यूटर पर सर्वर की तरह काम करता है जिस पे हम अपनी वेबसाइट रन कर सकते हैं मान लेजे अगर आपकी कोई वेबसाइट है और वो ओनलाइन चल रही है वो ओनलाइन क्यों चल रही है क्योंकि उसका किसी ओनलाइन सर्वर पर सेट अप हो चुका है तो अगर आप अपनी website को local computer पे run करके देखना चाहते हैं तो उसके लिए आपको web server install करना पड़ेगा हमें web server की दुरूरत उन website को run करके देखने के लिए होती है जो dynamic websites होती है dynamic websites वो websites होती है जिनका data database में store होता है यह database क्या है आपको आने वाली वीडियो में पता चल जाएगा second वीडियो में हम wordpress का setup डाउनलोड करेंगे और उसके बाद उसे install करेंगे जब हम wordpress डाउनलोड और install कर लेते हैं उसके बाद हम उसमें login करते हैं तो login करने के बाद हमारे पास एक dashboard page open होता है जैसे मालीजे आप अपने gmail अकाउंट में username और password फिल करके login करते हैं तो उसके बाद आपके पास एक dashboard open होता है जिसके left side पे आपका inbox, send box और draft ये सारी चीज़े available होती हैं जिन मेंसे आप अपनी email चेक कर सकते हैं या कोई message compose कर सकते हैं या draft में कोई message save करके रख सकते हैं तो ठीक, wordpress में भी वैसा ही है जब हम अपने wordpress में login करेंगे उसके बाद हमारे पास dashboard page open होगा जिसके left side पे कुछ options होगी जो की fourth step में आपको नजर आ रही होगी post, pages, plugins, widgets, users, comments ये सारी options वहाँ पे आपको dashboard मिलेंगी जिसके जरी हम अपने website को manage कर सकते हैं ये dashboard क्या है जिससे हम ये सारी चीज़े manage कर सकते हैं उससे हम बोलते है admin panel तो ये हमारी website का admin panel होगा admin panel वो panel होता है जिसके जरी हम अपने website को manage कर सकते हैं मान लीजिये आपकी कोई website है और आप उसे update करना चाहते हैं करना चाहते हैं या उस चीज़ को डिलीेट करना चाहते हैं तो आप वो सारी चीज़े कहां से कर सकते हैं website के admin panel से तो wordpress में भी वो सारी के सारी options हमारे admin panel के through handle हो सकती है झाल झाल